तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप लोग क्या कीजिएगा, यहाँ पर देख सकते हैं क्रोम ब्राउज़र है, इसको आप लोगों को ओपन करना है, ठीक है। इसको क्लिक कर लीजिएगा, ओपन कर लीजिएगा क्रोम ब्राउज़र को। जैसे ओपन कीजिएगा यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस आएगा। ऊपर में देख सकते हैं सर्च बार यहाँ पर दिखा रहा है, ठीक है। इसमें आप लोगों को क्या करना है, क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को W W dot YouTube dot com इस तरह से लिखिएगा गाइज। देख सकते हैं मैंने इस तरह से लिख दिया। और उसके बाद यहाँ पर नीचे आ जाएंगे और उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन है, इसमें आप लोगों को नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट जैसे कीजिएगा गाइज इस तरह का इंटरफेस आएगा, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर इस तरह से आ जाएगा। उसके बाद ऊपर में देख सकते हैं एक ऑप्शन एरो का निशान दिखा रहा है, ऊपर में देख सकते हैं यहाँ पर है, ठीक है। तो आप लोगों को देख सकते हैं ऊपर में एरो का निशान दिखा रहा है, इसमें आप लोगों को क्लिक कर लेना है। क्लिक इसलिए करना है क्योंकि आप लोगों का फ़ोन को डेस्कटॉप साइट ऑन करना है, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पर डेस्कटॉप साइट ऑन है, यहाँ पर ओपन करना है, यहाँ पर क्लिक करके सेटिंग कर देना है। डेस्कटॉप साइट को क्लिक कर लेना है। जैसे क्लिक कर लीजिएगा इस तरह से आपका मोबाइल फ़ोन डेस्कटॉप साइट में हो जाएगा। यहाँ पर सभी फीचर्स अभी देखने लगेगा। तो देख सकते हैं इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पर अभी ध्यान दीजिएगा, ऊपर में देख सकते हैं एक लोगो दिखेगा आपका यूट्यूब चैनल का लोगो, इसको आप लोगों को क्लिक करना है। लोगो में क्लिक जैसे कीजिएगा यहाँ पर बहुत सारा सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा। ऊपर में देख सकते हैं your channel का ऑप्शन दिखा रहा है, तो your channel में आप लोगों को क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक कर लीजिएगा तो आपका your channel इस तरह से ओपन होके आ जाएगा। यहाँ पर अभी दो ऑप्शन मिलेगा आप लोगों को, देख सकते हैं यहाँ पर मैनेज वीडियो और यहाँ पर देखिए यहाँ पर मैनेज वीडियो और यहाँ पर देखिए और एक वीडियो, ये दो ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कस्टमाइज चैनल में आप लोगों को क्लिक कर देना है। कस्टमाइज चैनल में क्लिक करने के बाद देख सकते हैं अगला पेज खुल के इस तरह से आ जाता है, ठीक है। तो कस्टमाइज चैनल में क्लिक कर लीजिएगा। तो क्लिक कर लेने के बाद इस तरह से खुल जाएगा। खुल लेने के बाद देख सकते हैं इस तरह से आ जाने के बाद यहाँ पर अभी ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर अभी देख सकते हैं कंटेंट का ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पर तीन नंबर में, यहाँ पर आप लोगों को क्लिक कर लेना है। कंटेंट में क्लिक जैसे कीजिएगा तो आपका वीडियो का कंटेंट यहाँ पर पूरा आ जाएगा, सब, सब वीडियो का आ जाएगा। तो आप लोगों को लॉन्ग वीडियो में, short video Me Long Video का लगाना है लिंक, तो सबसे पहले आप लोगों को शॉर्ट वीडियो खोजना पड़ेगा। यहाँ पर आप लोगों का सभी मिला जुला है सब, तो शॉर्ट वीडियो खोजने के लिए यहाँ पर ऊपर में आप लोगों को क्लिक करना है। अपना जो शॉर्ट वीडियो डाउनलोड किए रहेंगे, अपलोड किए रहेंगे ना, और यहाँ पर सर्च कीजिएगा, शॉर्ट बोल के सर्च कीजिएगा। मैं ज़्यादातर शॉर्ट वीडियो अपलोड नहीं करता हूँ, तो देखिए एक दो ठो मिल जाएगा। तो किस तरह से इस तरह से शॉर्ट ऊपर में लिखिएगा ना तो शॉर्ट वीडियो यहाँ पर आ जाएगा आपका, जितना शॉर्ट वीडियो आ जाएगा। यहाँ पर आप लोग अपना शॉर्ट वीडियो को सिलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। तो मैं अपना एक शॉर्ट वीडियो को सिलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पर मिल जाता है, देख सकते हैं यहाँ पर। तो मैं एक शॉर्ट वीडियो को यहाँ पर ये वाला, इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। सिलेक्ट कर लेने के बाद इस तरह से पूरा खुल के आ जाएगा, देख सकते हैं यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन यहाँ पर खुल के आ गया है, आ गया है।
उसके बाद यहाँ पर नया फीचर्स अभी ऐड हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं लॉन्ग वीडियो लगाने के लिए यहाँ पर नॉन किया हुआ है, यानी यहाँ पर अभी लगाया हुआ नहीं है। यह वाला ऑप्शन में आप लोगों को क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो देख सकते हैं इसमें आप लोगों को क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही क्लिक कर लीजिएगा तो आपका पूरा वीडियो यहाँ पर आ जाएगा, देख सकते हैं यहाँ पर आ जाएगा। जो वीडियो आपका लॉन्ग वीडियो है इसको आप लोगों को सिलेक्ट करना पड़ेगा। बहुत ही आसानी से सिलेक्ट कर लीजिएगा, इस तरह से देख लीजिएगा short video Me Long Video को ऐड करने के लिए इस तरह से अपना लॉन्ग वीडियो को सिलेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से मिल जाता है, इसको सिलेक्ट कर लीजिएगा। सिलेक्ट कर लेने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर आ गया है, short video Me Long Video ऐड हो गया है, अभी कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद इसको सेव करने के लिए ऊपर में देख सकते हैं सेव का ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें आप लोगों को सेव में क्लिक कर लेना है। सेव में जैसे ही क्लिक कर लीजिएगा आपका सक्सेस हो जाएगा, अपलोड कंप्लीट हो जाएगा। तो उसके बाद आपका short video जैसे दिखेगा वहाँ पर आपका लॉन्ग वीडियो का भी ऑप्शन दिखेगा, जैसे क्लिक कीजिएगा आपका लॉन्ग वीडियो भी प्ले हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर दबा दीजिए।